हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग?
हेलो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को बता दूं कि आज का जो वीडियो है ये स्किन केयर से रिलेटेड है, ब्यूटी से रिलेटेड है। तो इस वीडियो को मेल और फीमेल यानी लेडीज़ और जेंट्स दोनों ही लगा सकते हैं, यानी दोनों ही यूज़ कर सकते हैं। सो, जैसे कि आप सब जान रहे हो, अभी आज आठ तारीख हो गई, ये वीडियो जब मैं बना रही हूँ तब आठ तारीख को बना रही हूँ। तो जो है अभी पाँच या चार छः पाँच या छः दिन बाद ही नवरात्रि शुरू हैं। उसके बाद में फिर करवा चौथ, दिवाली, छठ पूजा, बहुत सारे फेस्टिवल जो है हमारे वो आने आने वाले हैं। महीने अगले एक डेढ़ महीने दो महीने तक पूरा फेस्टिवल ही फेस्टिवल आने वाले हैं। तो आप सब जो है स्पेशली करवा चौथ, छठ पूजा के लिए तो बहुत सारी तैयारियां करते हो ना, पार्लर वगैरह में महंगे महंगे ट्रीटमेंट लेते हो। तो एक बार मेरी एक बात मान लो कि वो सब छोड़ के, क्योंकि अभी एक महीना तो आराम से ही है और स्पेशली करवा चौथ के लिए तो एक महीने के आसपास ही है, बीस बाईस दिन है। तो अभी से शुरू कर दो आप, आज ही से शुरू कर दो ये जो मैं बता रही हूँ। और आप देखोगे कि पार्लर वाला जो ग्लो है, आपका पैसा तो उसमें मोटा खर्च हो ही होता ही होता है, दो तीन हज़ार रुपये आराम से खर्च हो जाते हैं, फेशियल वेशियल सब कुछ करवाते हो आप। तो उसके लिए आप ये नुस्खा ट्राई करो, अभी से करोगे तो पंद्रह दिन में आपके चेहरे पे जो ग्लो आने वाला है ना, उसके अलावा जो है आप जो है खाने पीने का भी थोड़ा ध्यान रखा करें, क्योंकि उससे भी हमारे चेहरे पे जल्दी से झुर्रियाँ आने लगती हैं, सिलवटें पड़ने लगती हैं और हमारी स्किन जो है वो ग्लो नहीं करती है। तो चलिए शुरू करते हैं। और खूब सारा सलाद खाया कीजिए, एक प्लेट भर के रात को सलाद, यानी शाम के टाइम में, डिनर के टाइम में, तो आपका जो स्किन है ना वो बहुत ही अच्छी हो जाएगी। और सलाद में टमाटर, खीरा, गाजर, ये तीन चीज़ें ज़रूर से ज़रूर लो, हो सके तो चुकंदर भी खाओ। तो चलो आज देखते हैं हमारे घर में, हमारे किचन में क्या-क्या ऐसी चीज़ें अवेलेबल हैं जो हमारी स्किन को बनाएंगे एकदम पार्लर से भी ज़्यादा ग्लोइंग, और वो भी नेचुरल तरीके से, बिना किसी नुकसान के और बिना ही पैसा खर्च किए हुए। तो सबसे पहले अभी आपको एक कटोरी लेनी है और इस कटोरी में हमें लेना है सबसे ज़्यादा जो इसमें यूज़ होता है हमारी इंडियन किचन में बेसन। बेसन के बिना कढ़ी पकौड़े कुछ नहीं बनता है। तो कुछ भी जो है इस तरीके से स्पेशल बनाना होता है ना, तो हम तो चलो बेसन का बनाते हैं कुछ, बेसन की बर्फ़ी। तो बेसन बड़ा ही अच्छा है स्वाद के लिए भी और स्किन के लिए भी। तो आपको ले लेना है बेसन। अब आपको बेसन मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया हुआ है। बेसन इस हिसाब से लेना है कि अच्छा, सबसे पहली चीज़ ये जो हम बना रहे हैं ना यहाँ पे रेमेडी, इसे आप चेहरे पे तो यूज़ कर ही सकते हो, पूरा गर्दन में यूज़ कर सकते हो, पीठ वाले एरिया में यूज़ कर सकते हो, हाथों में यूज़ कर सकते हो, जहाँ भी चाहो जिस तरीके से आप जो है एक्सटर्नल पार्ट्स में यूज़ कर सकते हो। अब आपको इसमें डालनी है थोड़ी सी हल्दी। तो भाई हल्दी के जो गुण हैं उनको बताने की तो मुझे कोई ज़रूरत ही नहीं है।
और अब आप क्या करते हो, इसमें कई सारे लोग दही मिलाते हैं। आप दही मत मिलाओ, कच्चा दूध मिलाओ। जो कच्चा दूध का मतलब बिना पकाया हुआ दूध। तो कोशिश करो जो पैकेट वाला दूध आता है ना वो ना लो, क्योंकि पैकेट वाला दूध ऑलरेडी बॉयल्ड होता है और उससे मलाई भी निकली हुई होती है। तो आप जो है जो दूधिया वगैरह से दूध आता है ना वो दूध लो, क्योंकि वो कच्चा दूध होता है, डायरेक्ट भैंस या गाय का जो दूध होता है वो लो। कच्चा दूध एक तरीके से ब्लीचिंग का काम करता है आपकी स्किन को गोरा बनाने के लिए स्पेशली जो है। और हल्दी जो है तो आप सब जानते ही हो, हल्दी शादी वादी जब होती है तो कैसे हल्दी का उपटन पहले बहुत पुराने टाइम से ही जब ये फेशियल और ये सब नहीं होता था, केमिकल ये सब नहीं होते थे, तो ये चमत्कारी चीज़ें ही यूज़ करी जाती थी। वैसे आप चाहो तो इसमें दही भी यूज़ कर सकते हो। तो हल्दी जो है एंटीबैक्टीरियल होती है, स्किन केयर के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है हमारी हल्दी। तो हमने देखो हल्दी, दूध और बेसन को अच्छे से लेना है, कर लेना है मिक्स। और अब आपने इसी पैक को, ये जो बन के तैयार हुआ है, इसे आपको अपने चेहरे पे लगाना है और आँखों के नीचे भी लगाना है। अच्छे से पूरे चेहरे को, गर्दन को कवर कीजिए और आप फिर इसको लगाने के बाद में कोई दूसरा काम कर लीजिए। इसे छोड़ दीजिए 20 मिनट के लिए, 20 मिनट या तब तक जब तक कि ये सूख ना जाए। फिर जब आपको एक बार ये सूख जाए तब आप इसे जो है हल्के हाथों से, चाहो तो हाथों को गीला कर लो और हल्के हाथों से इस तरीके से सर्कुलर मोशन में आपको रगड़ना है इसे। जैसे ये देखिए मैंने यहाँ पे लिया और अच्छे से पहले इस तरीके से आपने अप्लाई करना है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं, थोड़ा मोटा ही रहना चाहिए। देखिए कुछ इस तरीके का अप्लाई कर लिया, छोड़ दिया, सूख गया। फिर आप इसे हल्के हाथों से, चाहो तो हल्का सा पानी लगा के गीला कर लो, गोल गोल घुमाते हुए इसे थोड़ा थोड़ा मसाज दो अपने चेहरे को, अपनी गर्दन को। इससे एक चीज़ क्या होगी, ग्लो तो आएगा ही मसाज की वजह से। दूसरा, चेहरे पे जो हेयर होते हैं, छोटे-छोटे बाल होते हैं ना, अनवांटेड हेयर, तो वो बाल भी निकल जाएंगे इससे धीरे-धीरे। और आप इसे हफ्ते में तीन दिन कर सकते हो, एक-एक दिन छोड़ के कर सकते हो, चाहो तो आप डेली भी कर सकते हो। इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो आपको बहुत नुकसान पहुंचाएगी। सब नेचुरल चीज़ें हैं खाने पीने वाली जो है, जिन्हें हम डेली बेसिस पे खाते हैं। तो इससे आपके चेहरे में बहुत कमाल का ग्लो आएगा। और बाल जिनके लिए आप जो है जैसे अपर लिप्स वगैरह कराते हो और जो भी आप जो है फेशियल वैक्स कराते हो, उससे भी छुटकारा मिल जाएगा। तो आप इसे शुरू कर दो, ये बहुत ही जल्दी आपके चेहरे पे ग्लो लाने वाला है। पहले ही यूज़ से आपको बहुत कमाल का फ़ायदा मिलेगा। उसके बाद आपको अच्छे पानी से धो लेना है, ठंडे पानी से इस अपना चेहरा और जहाँ भी आपने लगाया है। इसके बाद में कोई नॉर्मल सा मॉइस्चराइज़र, टोनर, गुलाब जल है वो वो आप लगा लो और आप सेट हो। तो इस तरीके से आप जो है शुरू कर सकते हो। इसे आप पूरी बॉडी में भी यूज़ कर सकते हो और नहाने से पहले आप इसे लगा लो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। नहाने से पहले लगाओगे तो आप अपनी बॉडी के ज़्यादा एरिया को कवर कर पाओगे। तो आप इसे करके देखो, अगर आपको फ़ायदा समझ में आए, दिखे, आठ दिन में ही वैसे तो आपको फ़र्क दिखेगा। तो आपकी स्किन जो है गोरी हो जाएगी, ग्लोइंग हो जाएगी, बाल कम हो जाएंगे आपके चेहरे के, आपको चेहरे पे वैक्सिंग और ये थ्रेडिंग कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
सो करवा चौथ, दिवाली, कोई भी मौका आ रहा हो या आपको इंस्टेंट कहीं जाना है, पता चल गया कल आपको जाना है, तो जाने से पहले यानी मेकअप करने से पहले भी अगर आप एक बार इसको कर लोगे ना तो आपका चेहरा बहुत हद तक साफ़ हो जाएगा। एक काम आप और कर सकते हो, इसको लगाने से पहले टमाटर को आधा काट लो और टमाटर में थोड़ी सी शुगर डाल करके उस टमाटर से या बिना शुगर के भी टमाटर भी बहुत अच्छा ब्लीचिंग का काम करता है। तो पहले आप टमाटर से अपने चेहरे को एक या दो मिनट की मसाज दे दो, जो टमाटर का जूस होता है, तो उसके बाद आप पानी से धो करके फिर आप इसे लगाओ तो आपकी स्किन जो है ना वो एकदम टाइट हो जाएगी, बिल्कुल जैसे नई उम्र में होती है ना। तो अगर आप तीस या पैंतीस साल के ऊपर हो तो आप इसे करोगे, आपको बहुत ही अच्छा फ़ायदा मिलेगा। मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो इस वीडियो को आगे भी शेयर कीजिए दोस्तों, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना इसी तरीके की अच्छी अच्छी वीडियोज़ को देखते रहने के लिए।